सभी को राधे राधे। आज मैं ये बात करने वाली हूँ कि जो ये संघ के द्वारा हम लोग को लेटर आया है कि अब हम लोग ज्वाइन कर लें तो उसके बारे में कि महासंघ जो गोप गुट है उसके तरफ से एक एक लेटर आया है तो उसके बारे में सभी लोग बोल रहे हैं कि बहुत अच्छा है कि लिखित आज मांग रहा है इन लोग और कर्मचारी संघ तो डायरेक्ट ही हम लोगों को हड़ताल से वापस ड्यूटी ज्वाइन करने को बिना लेटर को ही प्रेशर बना रहे हैं कि आप लोग ज्वाइन कीजिए, लेकिन हम लोग ज्वाइन नहीं किए हैं जब तक लेटर नहीं आता है। और हम लोग गोप गुट के समर्थन में है कि शायद इन लोग जो बात रखे हैं उन लोगों की बात को लिखित रूप से अगर स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से अगर कोई लेटर जारी होता है तो हम लोगों को बेटर रहेगा। उसके बाद ड्यूटी ज्वाइन करेंगे तो, नहीं तो फिर ड्यूटी ज्वाइन करने के बाद हम लोग को बात को कोई नहीं सुना जाएगा, आप चिल्लाते रह जाइएगा और ड्यूटी करना आपका मजबूरी बन जाएगा। तो उसमें लेटर में क्या क्या लिखा हुआ है उसके बारे में बात कर रही हूँ कि जो है बिहार संविदा ANM एनएचएम कर्मी संघर्ष मोर्चा की ओर से आप सभी को स्वागत है। आप अवगत होंगे कि बिहार के स्वास्थ्य विभाग के अधीन कार्यरत संविदा ANM एनएचएम कर्मी संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर एफआरएस की वापसी सहित अन्य सात सूत्री मांगों को पूर्ति हेतु 8 जुलाई 24 से ही अनिश्चित काल कार्य बहिष्कार आंदोलन जारी है। मतलब कि हम लोगों की जो सात सूत्री मांग है और एफआरएस फेस अटेंडेंस की वापसी की, उसके बारे में है कि एफआरएस को हम लोग मतलब कि नहीं लेना चाहते हैं, इस पर कोई काम नहीं करना चाहते हैं, इसको वापस लीजिए, उसके बारे में है। तो उसके बाद लिखा हुआ है कि उल्लेखनीय यह है कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा जमीनी भौगोलिक स्थिति और यातायात सुविधाओं की स्थिति का सर्वेक्षण और कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों से विचार विमर्श किए बिना अचानक जुलाई 24 से अव्यवहारिक उत्पीड़नकारी अमानवीय चेहरा पहचान उपस्थिति प्रणाली एफआरएस लागू करने की आदेश जारी कर दिया गया है और वह भी एक दिन में तीन तीन बार। सरकार से इस उत्पीड़नकारी तुगलकी फरमान के कारण पहले से ही विभिन्न समस्याओं से पीड़ित संविदा स्वास्थ्यकर्मी इस एफआरएस की वापसी सहित अन्य सात सात सूत्री मांग की पूर्ति हेतु 8 जुलाई 24 से अनिश्चितकालीन कार्य बहिष्कार आंदोलन यानी हड़ताल के लिए मजबूर हो गए हैं। यह आंदोलन सरकार स्वास्थ्य विभाग के हठधर्मी रवैया के कारण आज साठवें दिन भी जारी है। मतलब कि हड़ताल हम लोग को दो महीना हो गया है, मतलब कि साठ दिन तक जारी है। विदित हो कि राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव श्री प्रत्यय अमृत और राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक श्री सुहर्ष भगत से पूर्व में दिनांक 28 जुलाई को 23 एवं 29 अगस्त को दिनांक को और तीन नौ दो हज़ार चौबीस के अपराह्न अपराह्न में स्वास्थ्य मंत्री श्री मंगल पांडे से उनके आवासीय कार्यालय में राज्य स्वास्थ्य समिति कार्यालय में कार्यपालक निदेशक से पुनः वार्ता हुई। मतलब ये तीन दिन वार्ता हुई। इस पूरे आंदोलन व वार्ता के नेतृत्व संविदा ANM एनएचएम कर्मी संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधियों के अलावा भाकपा माले विधायक दल के नेता महबूब आलम, उपनेता सत्यदेव राम एमएलसी व all India scheme workers federation की राष्ट्रीय महासचिव शशि यादव, महासंघ गोप गुट के सम्मानित अध्यक्ष रामबली प्रसाद, महासचिव प्रेमचंद कुमार सिन्हा, एक्टू के राष्ट्रीय सचिव रणविजय कुमार ने प्रमुखता के साथ किया। मतलब ये सब जो हैं गोपकुट के अध्यक्ष, ये सभी लोग वार्ता किए। ये तीन दिन जो डेट है, अट्ठाईस जुलाई तेईस और उनतीस अगस्त और तीन सितंबर तक के इन लोग बात किए। अब तक हुई विभिन्न स्तर की कई दौरों की वार्ता के क्रम में कार्य बहिष्कार आंदोलन के सात सूत्री मांगों में निम्नलिखित बिंदुओं पर सहमति व्यक्त किया गया जो निम्न प्रकार है। मतलब कि सहमति मतलब कि हमारी बात को माना गया जो निम्न प्रकार है। क्या क्या है वो देखिए। पहला पहला है व्यवहारिक कठिनाइयों को मद्देनजर मद्देनज़र एफआरएस के टाइमिंग में ढील देते हुए नौ बजे से तीन बजे दो बार किया जाएगा और हाजिरी दर्ज करने का स्थान का दायरा दो से तीन किलोमीटर तक बढ़ा दिया जाएगा। इसके लिए एफआरएस ऐप में ज़रूरी सुधार किया जाएगा। मतलब पहला जो शर्त था एफआरएस वापसी का, वो वापसी नहीं होकर एफआरएस का टाइमिंग इसमें दिया गया है। मतलब कि हमारी प्रॉब्लम जो थी उसका सोल्यूशन इन लोग भी नहीं निकाल रहे हैं। डायरेक्ट बस नौ से तीन का मतलब कि इतना देर में दो बार आपको हाजिरी देना है। जब फील्ड में अटेंडेंस बनाने का कोई सुविधा ही नहीं है, उधर नेटवर्क ही नहीं है, तो फिर इस तरह का मांग क्यों मांग रहे हैं और इसमें हम लोग को क्या मतलब कि फ़ायदा क्या हुआ। दूसरा है एनएम एनएचएम कर्मी का स्थानांतरण यानी ट्रांसफ़र सभी कर्मी से पदस्थापना के विकल्प सहित आवेदन लेकर यथासंभव गृह जिला एवं निकटवर्ती जिला में करने की कार्रवाई की जाएगी, जिसमें महिलाओं को उनके मायके या ससुराल के नज़दीक पदस्थापना किया जाएगा। मतलब कि जो दूर दूर से ड्यूटी कर रहे हैं उन लोगों के अपने पास का एरिया मायके या ससुराल में दिया जाएगा, उनका मतलब ड्यूटी दिया जाएगा। और तीसरा है जिनका मानदेय अभी तक बकाया होगा उनको जल्दी से जल्दी भुगतान कर दिया जाएगा। मतलब कि आपका पेमेंट अभी रुका हुआ होगा तो उसको जल्द से जल्द पूरा कर दिया जाएगा। चौथा है सभी ANM एनएचएम कर्मी को सरकार के तरफ से मोबाइल स्मार्टफोन के अलावा नेट रिचार्ज की मासिक राशि दिया जाएगा। अच्छा, मतलब नेट रिचार्ज के और मोबाइल भी दिया जाएगा। सभी एचएससी एवं एचडब्ल्यूसी पर सभी बुनियादी सुविधाएं, शौचालय, पेयजल, बिजली इत्यादि का जल्द से जल्द व्यवस्था किया जाएगा।
छठा है, कार्य बहिष्कार अवधि के देय अग्रिम अवकाश में समंजित कर मानदेय का भुगतान किया जाएगा। यानी कि आप इतना दिन से कार्य बहिष्कार कर रहे हैं, उसका किसी तरह से छुट्टी में उसको समन्वय करके उसका मानदेय मतलब कि पेमेंट आपको दे दिया जाएगा, उसको रोका नहीं जाएगा। हम यह भी अवगत करा देना चाहते हैं कि ऊपर वर्णित सहमत बिंदु पर सरकार के सक्षम अधिकारी द्वारा लिखित सहमति पत्र दो से तीन दिन में जारी करने की बात हुई है। उक्त आलोक में संघर्ष मोर्चा महासंघ गोप गुट ने निर्णय लिया है कि लिखित पत्र मिलने पर संघर्ष मोर्चा महासंघ गोप गुट का द्वारा आंदोलन को समाप्त करने के लिए निर्णय लिया जाएगा। फिलहाल लिखित पत्र जारी होने तक कार्य बहिष्कार आंदोलन जारी। मतलब कि हम लोग जो फेस अटेंडेंस की बात कर रहे थे उस पर इसमें कोई भी सुधार नहीं हुआ। आपका नेटवर्क रहे या ना रहे, ये कब सुविधा होगा नेट रिचार्ज का और जो मोबाइल नेटवर्क स्मार्टफोन मिलेगा और वहाँ पेयजल नेटवर्क की भी स्थिति, तो जब तक ये सब लागू नहीं होता, जब तक कोई फेस अटेंडेंस नहीं बनाइए, कोई फ़ायदा ही नहीं है, आप लेट होइएगा। ये क्या मतलब हुआ कि एफ एफ आर एस हम लोग को क्या तरीका है, ये संघ जो हमारे साथ खेला किया है उसका क्या अर्थ है, मतलब कि हम लोग को क्यों इस तरह से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। कोई भी संघ सही डिसीजन जो हम लोग के हित में है वो नहीं ले पा रहा है। उन लोगों को यही बोलना था कि आखिर जब फेस अटेंडेंस नेटवर्क उधर है ही नहीं तो फिर कैसे बनाएंगे। और चौथी बात ये कि हम लोगों को जब वहाँ पर काम करते हैं तो बहुत कम पेमेंट है, तो समान काम का समान वेतन चाहिए हम लोगों को। समान काम का समान वेतन इसमें तो लिखा ही नहीं है, तो हम लोग क्या मतलब पंद्रह हज़ार में दिन भर तक वहीं ड्यूटी करते रहेंगे। और आप गारंटी लीजिएगा सुरक्षा की, जो फील्ड है जो वहाँ पे नहीं, वहाँ पे मतलब कि गाड़ी की सुविधा है ना रोड है, पहाड़ी है, तो वहाँ पे आप लीजिएगा गारंटी कि आप मतलब सुरक्षित हैं। हमको सभी चीज़ की सुरक्षा चाहिए। ये गोप गोट भी हमको सही नहीं लग रहा है। कर्मचारी संघ ने तो धोखा दिया ही, और ये भी नहीं लग रहा है सही, क्योंकि ये हमारी बात को रखा ही नहीं है। स्मार्टफोन देगा और नेटवर्क देगा और पैसा देगा जितना होना चाहिए हम लोग को, और नियमित करेगा करेगा तभी हम लोग फेस अटेंडेंस बनाएंगे। ये क्या मतलब हुआ कि आप दो तीन किलोमीटर तक बढ़ाया जाएगा? ये क्या मतलब कि वहाँ जाना नेटवर्क है ही नहीं तो बढ़ाया जाएगा तो क्या हो जाएगा? पेमेंट मतलब कि कटेगा ही, एबसेंट आप होंगे ही, क्योंकि वहाँ पे ही। तीसरा है जिनका मानदेय अभी तक बकाया होगा, अरे वो मानदेय मिलेगा ही, आगे पीछे होकर सबका मिल जाता है। इसमें ये बात रखने की क्या बात थी? आप इसके जगह पर समान काम समान वेतन रखते तो ज़्यादा बेटर होता। ये लोग सभी को गुमराह कर रहे हैं और हम लोगों को इतने दिन से परेशान कर रहे हैं। अब तो लगता है कि बिना संघ के हम लोग साथ होकर एकता बनाकर आगे बढ़िए और सभी लोग इसमें जुड़ जाइए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ये लोग हम लोग को मूर्ख बना रहे हैं।
और हम लोग मूर्ख हैं जो इनका साथ हैं। संघ है, संघ को क्या पता कि क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है हम लोगों के साथ, वो हम लोग जानते हैं। हम लोग को पैसा चाहिए बराबर, बहुत कम पैसा में काम करते हैं, हमारी खर्च नहीं निकल पाती है। हम लोग किस तरह से रहते हैं ये हम ही लोग जानते हैं। तो आप लोग प्लीज़ साथ दीजिए और नहीं देना है तो बिना संघ के हम लोग लड़ेंगे, बिना संघ के हम लोग लड़ेंगे। और सभी लोग को से कहना चाहती हूँ कि हम लोग अपना एक ग्रुप बनाइए और सभी उसमें जुड़िए और बिना संघ के हम लोग अपनी बात को रखेंगे। ये लोग तो कोई बात ही नहीं रख रहे हैं जो हम लोग को प्रॉब्लम है। फेस अटेंडेंस की बात हुई तो फेस अटेंडेंस हम लोग को वहाँ नेटवर्क ही नहीं है तो फिर क्या मतलब हुई कि आप जाकर वहाँ पर तीन बजे तक बनाइए, टाइमिंग कम करवा दिए, क्या मतलब है? ये सब नहीं चलेगा। हम लोग को समान काम समान वेतन चाहिए, समान काम का समान वेतन, और नहीं दे सकते हैं तो फिर आप संघ से हम नहीं, बिना संघ के हम लोग लड़ेंगे और हम लोग जीत कर दिखाएंगे। तो आप लोग इस बात को समझिए और नहीं तो फिर ये लोग तो मूर्ख बनाने में लगे हुए हैं। तो thank you सभी को, thanks all.